नमस्कार दोस्तों, welcome to GK fast revision. इस वीडियो में हम बात करेंगे महत्वपूर्ण जीके के सवाल जो बहुत सारे compititiveexams में बार बार पूछे जाते हैं। साथ ही हम आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताएंगे ताकि आपको एग्जाम में उसकी हेल्प मिल सके। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले सवाल से। Which of the following is capital of Brazil? निम्न में से कौन सी ब्राज़ील की राजधानी है? अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ा है तो आपको ऑप्शन एक और दो में कंफ्यूजन नहीं होगा, और अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा है तो ऑप्शन एक और ऑप्शन दो में आपको कंफ्यूजन डेफिनेटली होगा। इस सवाल का सही उत्तर है ब्राज़ीलिया, ऑप्शन नंबर दो। चलिए हम यहाँ पर कुछ और देशों की राजधानियाँ देख लेते हैं। ब्राज़ील की तो ब्राज़ीलिया है, कनाडा की है ओटावा, क्यूबा की है हवाना, ग्रीनलैंड की है नूक, बोलीविया की है लापाज। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखना है, लापाज हाईएस्ट एल्टीट्यूड कैपिटल है वर्ल्ड की, दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी, जो समुद्र तल से बीस हज़ार फीट की ऊंचाई तक ऊंचाई पर स्थित है। स्विट्जरलैंड की कैपिटल है बर्न और ऑस्ट्रेलिया की है कैनबरा। तो चलिए हम दूसरा सवाल देख लेते हैं। द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक के लेखक कौन है? द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक के लेखक कौन है? अगर आपको जवाब सोचने के लिए और भी टाइम चाहिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। इसका सही उत्तर है शशि थरूर। इस सवाल के एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको बस इतना करना है, हमने यहाँ पर जितनी शशि थरूर जी की पुस्तकें लिखी है बस उनको याद करना है। The great Indian novel Shashi Tharoor ji की पुस्तक है। Show business, riot, India from midnight to the millennium, bookless in Baghdad, India Shastra, reflection on the nation, reflections on the nation in our time, an era of darkness, the British empire in India, why I am Hindu, the paradoxical prime minister, the Hindu way and introduction to Hinduism, the battle of belonging. ये तो क्वेश्चन में ही था, बस इतने तो आपको याद करने हैं, इससे भी ज़्यादा इनकी और पुस्तकें हैं, लेकिन इतने भी अगर आप याद करते हो तो बहुत सारे एग्जाम में इन्हीं से ही सवाल भी पूछा जाता है। तीसरा सवाल है, उनतीस अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे किसके जन्मदिवस पर मनाया जाता है? यहाँ पर सब बता दिया है, उनतीस अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे मनाया जाता है, लेकिन पूछा यह है किसके जन्मदिवस पर मनाया जाता है, और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा, मेजर ध्यानचंद के जन्मदिवस पर यह दिन मनाया जाता है। यहाँ पर हम आपको कुछ और डे बता देते हैं जो कुछ फेमस पर्सनैलिटी के जयंती पर या फिर पुण्यतिथि पर मनाए जाते हैं। उनतीस अगस्त तो नेशनल स्पोर्ट डे होता है, मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिवस पर मनाया जाता है। बारह जनवरी को मनाया जाता है नेशनल यूथ डे, राष्ट्रीय युवा दिवस ये मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिवस पर। तीस जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस और ये मनाया जाता है महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि पर। यहाँ पर हमने स्टार मार्क किया हुआ है। तेरह फरवरी को मनाया जाता है नेशनल वुमेन्स डे, ये मनाया जाता है सरोजिनी नायडू के जन्मदिवस पर।
29 जून को मनाया जाता है नेशनल स्टैटिस्टिक डे, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। ये मनाया जाता है प्रशांत चंद्र महालनोबिस की जयंती पर। यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखनी है, दूसरी पंचवार्षिक योजना जो थी 1956 से 1961 के बीच में, वो बेस्ड थी पीसी महालनोबिस मॉडल पर, और यही है वो प्रशांत चंद्र महालनोबिस, पीसी महालनोबिस, इनके मॉडल पर आधारित थी दूसरी पंचवार्षिक योजना। 5 सितंबर को मनाया जाता है teachers day. Teachers day Sarvepalli Radhakrishnan के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। और 14 नवंबर को चिल्ड्रन डे यानी कि बाल दिवस मनाया जाता है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के जन्म दिवस पर। चौथा सवाल है, बागुरुम्बा किस राज्य का लोक नृत्य है? बागुरुम्बा किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका सही उत्तर यहाँ पर है आसाम। आसाम का लोक नृत्य है बागुरुम्बा। और यहाँ पर हमने इन ऑप्शन वाले स्टेट के कुछ डांस यहाँ पर लिखे हुए हैं, आपको वीडियो को पॉज करके यहाँ पर पढ़ना है। गलत उच्चार करने से अच्छा है मैं इसको पढ़ूँ ही ना, तो आपको स्क्रीनशॉट लेकर रखना है या फिर इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ना है। अगला सवाल देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद दक्षिण अमेरिका से भारत में लाया गया था? कौन सा उत्पाद दक्षिण अमेरिका से भारत में लाया गया था? ये सवाल आपको अटपटा लगेगा, लेकिन ऐसे ही सवाल एग्जाम में आ जाते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा मिर्च। मिर्च मिर्च का जन्मस्थान दक्षिण अमेरिका है, जहां से यह पूरे विश्व में फैला हुआ है। और आपको मिर्च के बारे में याद रखना है, इसका तीखापन होता है कैप्सेसिन के कारण, और मिर्च का लाल रंग होता है कैप्सेंथिन के कारण। और मिर्च खाने से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन ए प्राप्त होता है मिर्च खाने से। अगला सवाल है, स्वच्छता स्वतंत्रता स्वतंत्रता से अधिक महत्वपूर्ण है। स्वच्छता स्वतंत्रता से अधिक महत्वपूर्ण है, यह किसने कहा था? तो यह कहा था महात्मा गांधी जी ने। आपको यहाँ पर और भी कथन और किसने कहा था ये याद रखना है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा और जय हिंद, ये दोनों कहा था सुभाष चंद्र बोस ने। यहाँ पर ये दोनों कथन यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये दोनों ही RRB एनटीपीसी के प्री के एग्जाम में आए हुए हैं। मुझे खड़े होने की जगह दो और मैं पृथ्वी को गति दे दूंगा, ये कहा था आर्किमिडीज ने। इसमें कुछ मॉडिफिकेशन हो सकता है। अवध एक चेरी के समान है, एक दिन हमारे मुंह में गिरेगा, ये कहा था लॉर्ड डलहौजी ने। तो चलिए हम अगला सवाल देख लेते हैं। अकबरनामा किसने लिखी थी? ये सवाल भी ऐसा है, अगर आपने पढ़ा है तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा, और अगर नहीं पढ़ा है तो ऑप्शन एक और ऑप्शन तीन में आपको कन्फ्यूजन डेफिनेटली होगा, अमीर खुसरो या अबुल फजल, क्योंकि मिलते जुलते थोड़े नाम हैं। लेकिन अगर आपने अच्छे से इतिहास को पढ़ा है तो आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा, बहुत सारे लोग इसको सही कर देंगे।
अबुल फजल इसका सही उत्तर है। यहाँ पर हमने कुछ और पुस्तकें लिखी है जो कि बहुत सारे एग्जाम में बार बार पूछी ही जाती है। मुद्रा राक्षस लिखी है विशाखा दत्त ने, रजत रंगिनी लिखी है कल्हन ने, कामसूत्र लिखी है वात्स्यायन ने, बुद्ध चरित अश्वघोष, नाट्यशास्त्र भरतमुनि, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रम विक्रमोर्वशीयम और रघुवंशम कालिदास, पंच सिद्धांतिका और बृहत संहिता वाराह मिहिर ने, सूर्य सिद्धांत और आर्यभट्टीय आर्यभट्ट ने, पंचतंत्र लिखी है विष्णु शर्मा ने, इंडिका लिखी है मेगास्थनीज ने, अर्थशास्त्र लिखी है कौटिल्य ने, चरक संहिता चरक ने, अष्टाध्यायी पाणिनि ने, महाभाष्य लिखी है पतंजलि ने, मृच्छकटिकम लिखी है शूद्रक ने और गीत गोविंद लिखी है जयदेव ने। तो चलिए हम अगला सवाल देख लेते हैं। शरीर के किस हिस्से में रक्त शुद्ध होता है? शरीर के किस हिस्से में रक्त शुद्ध होता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा किडनी। किडनी में रक्त शुद्ध होता है। फेफड़े में श्वसन का कार्य होता है। हृदय में रक्त परिवहन का कार्य होता है और आंत में होता है पोषक तत्वों को अवशोषित करने का कार्य। और आज का लास्ट सवाल है, भारत की दूसरी सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश से लगती है? बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा सीमा लगती है, ये आप सभी को पता होगा, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। लेकिन यहाँ पर पूछा है दूसरी अंतर्राष्ट्रीय सबसे लंबी सीमा भारत की किस देश के साथ लगती है? इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा चीन। और इसके लिए हमने यहाँ पर एक टेबल लगा हुआ है, इसको भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। बांग्लादेश से लगती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, चीन से तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, पाकिस्तान से उनतीस सौ दस किलोमीटर, नेपाल से सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, म्यांमार से सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर, भूटान से छः सौ निन्यानवे और अफगानिस्तान से एक सौ छः किलोमीटर। और इसी के साथ ही आज का वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबा लीजिएगा।